समर में बोडी कैसे बनाएं? दोस्तों, गर्मियों में बोडी बनाते वकिन बातों का ध्यान रखना चाहिए टिप्स नमबर वन समर में हो सके आप मौर्णिंग में 5-6 में वर्काउट करे क्योंकि मौर्णिंग में टेंपरेचर कम होता है जिससे आपके एनर्जी जादा वेस्ट नहीं होगी और आप देर तक वर्काउट कर पाएंगे टिप्स नमबर टू समर के टाइम में आपको अपना वाटर इंटेक बढ़ाना होगा डिहाइडरेशन से बचना होगा जितना ज़्यादा पानी पीओगे उतनी ज़्यादा मसल्स बनेगी क्योंकि हमारा सरीर 60% पानी से बना होता है टिप्स नमबर ट्री समर में आपको वाटर मेलन, ओरेंज और नारियल का सेवन भी करना है अपने रेगुलर डाइट के अलावा टिप्स नमबर फॉर्ड, जब भी आप वर्काउट करते हैं उस टाइम पर, रेस्ट के टाइम में आपको पानी ज़रूर पीना है ताकि आप एनर्जेटिक फिल कर सको टिप्स नमबर फॉर्ड, समर के टाइम आपको ज़्यादा फिट कपड़े नहीं पैनने है वरना आपको ज़्यादा पसीना होगा और जिससे आप एनर्जेटिक फिल नहीं करोगे और आप देर तक वर्काउट नहीं कर पाओगे जिससे आपकी एक्सरसाइज रह जाएगी अगर जानकरी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें बाइ दोस्तों